आगरा के सर्वाधिक लोकप्रिय चैनल सी न्यूज के ऐप को आज ही गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड करें। सी न्यूज चैनल के यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें।
थाना मनसुखपुरा क्षेत्र के अंतर्गत गांव करकौली के चंबल के बीहड़ में शौच गए महिला और पुरुष पर जंगली जानवर ने हमला बोल दिया। बचाना गया युवक हिंसक जानवर की चपेट में आ गया, जिससे तीन लोग गंभीर घायल हो गए। एकत्रित ग्रामीणों ने लाठी डंडे लेकर जानवर को घेर कर मौत के घाट उतार दिया।
मनसुखपुरा थाना क्षेत्र के अंतर्गत गांव करकौली निवासी सुरेंद्र सिंह एवं पप्पन देवी गुरुवार सुबह गांव के ही पास बीहड़ में शौच के लिए गए थे। उसी दौरान जंगली जानवर लग्गड़बग्घा ने महिला पप्पन देवी पर हमला बोल दिया। महिला की आवाज सुनकर बचाने गए सुरेंद्र सिंह को भी जानवर ने अपनी चपेट में ले लिया। पुरुष और महिला की चीख सुनकर युवक मोनू कुमार मौके पर पहुंचा और जानवर से सुरेंद्र और पप्पन देवी को बचाने का प्रयास किया, जिस पर जंगली जानवर चरखा उग्र हो गया और उसने मोनू पर भी हमला बोल दिया। जानवर के हमले से तीनों लोग गंभीर रूप से घायल हो गए। युवक ने ग्रामीणों को आवाज लगा दी, जिस पर एकत्रित ग्रामीण लाठी डंडे लेकर मौके पर पहुंच गए और जानवर के चंगुल से तीनों लोगों को बचाया। एकत्रित ग्रामीणों ने जंगली जानवर को चंबल के बीहड़ में घेर कर लाठी डंडों से पीट पीट कर मौत के घाट उतार दिया। परिजनों ने ग्रामीणों की मदद से घायलों को इलाज के लिए सीएचसी केंद्र पिनाहट में भर्ती कराया, जहां से चिकित्सकों ने बेहतर इलाज के लिए घायल सुरेंद्र सिंह और पप्पन देवी को गंभीर अवस्था में एम्बुलेंस द्वारा हायर सेंटर आगरा के लिए रेफर कर दिया गया। घायल युवक मोनू कुमार को प्राथमिक उपचार के बाद चिकित्सकों ने घर भेज दिया। जानवर द्वारा हमले और जानवर की मौत को लेकर सूचना पर पहुंची वन विभाग की टीम ने घटना की जानकारी ली। इस संदर्भ में चंबल वन्य सेंचुरी रेंजर बाहा आर के सिंह राठौर ने बताया कि हायना यानी चरखा गर्मी के मौसम में उग्र हो जाते हैं। चरखा ने ग्रामीणों पर जानलेवा हमला किया है। ग्रामीणों की उग्र भीड़ द्वारा जानवर को मारने की आशंका चंबल वन्य सेंचुरी रेंजर बाहा आर के सिंह राठौर ने बताई। सूचना पर वन विभाग की टीम ने मौके पर पहुंचकर जानकारी ली है। वन विभाग के अधिकारियों द्वारा तीनों घायल ग्रामीणों को हर संभव मदद का भरोसा दिया है। मनसुखपुरा से सी न्यूज संवाददाता उमेश बघेल के साथ विजय बघेल, आगरा।